नमस्कार, फार्म एंड Farming 2020 के इस चैनल में मैं आपका साथी विष्णु आज श्रीराम की सोलह छियासठ किस्म में की जानकारी लेकर आया हूँ। किसान साथियों, यह सरसों की एक हाइब्रिड किस्म है और इस किस्म की विशेषता ये है कि सिंचित और असिंचित दोनों क्षेत्रों में इसकी बुआई करके उत्पादन लिया जा सकता है। किसान भाइयों, यदि मैं बुआई की बात करूं तो सितंबर के अंतिम सप्ताह से लेकर अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक इस किस्म की बुआई अपने खेत में की जा सकती है। पौधों की ऊंचाई की बात करूं तो ये पाँच से साढ़े पाँच फीट की ऊंचाई वाला पौधा है। इसकी शाखाएं और फुटाव काफ़ी अच्छा होता है। इसके फलियों की संख्या और फलियों में दानों की संख्या काफ़ी अच्छी होती है। उत्पादन की दृष्टि में अच्छे मेहनत करने वाले किसानों के खेतों में ये तेरह से चौदह क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है। किसान भाइयों, हमें सरसों की बिजाई करते समय सिंगल सुपर फास्फेट के तीन बैग प्रति एकड़, दस किलो सल्फर और बीस किलो यूरिया का अपने खेत में छिड़काव करके सरसों की बुआई करनी चाहिए। सिंचाई की जहाँ बात करूँ तो पहला पानी सरसों को पैंतीस से चालीस दिन तथा दूसरा पानी साठ से पैंसठ दिन की अवस्था में हमारी फसल को देना चाहिए। किसान भाइयों, प्राय जिन क्षेत्रों में नई सरसों की खेती आरंभ हुई है उन क्षेत्र के किसानों को यह एक बहुत ही बड़ा असमंजस्य होता है कि हमें सरसों को कितने सिंचाई करनी चाहिए। किसान भाइयों, सरसों एक कम सिंचाई वाले क्षेत्रों की फसल है, इसलिए हमें अधिकतम दो सिंचाई से ज़्यादा सिंचाई अपने खेत में नहीं करनी चाहिए। किसान भाइयों, श्रीराम की सोलह छियासठ में तेल की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है। जब हम अपनी फसल को बाज़ार में ले जाते हैं तो इस किस्म में, में तेल की मात्रा अच्छे होने से हमें इसका भाव बाज़ार में अच्छा मिलता है। किसान भाइयों, हमें अपने खेत में बीज की मात्रा ज़्यादा नहीं डालनी चाहिए। एक किलोग्राम प्रति एकड़ से अधिक बीज हमारे खेत में हमें नहीं डालना चाहिए। इससे हमारे पौधों की संख्या यदि सीमित रहेगी तो हमारे तना गलन और अन्य प्रकार के रोगों के आने की संभावनाओं का प्रतिशत घट जाएगा। किसान भाइयों, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाएं ताकि कि हमारा अपलोड होते ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। किसान भाइयों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अन्य किसान साथियों को शेयर अवश्य करें और आपको इस सीज़न में हम सभी किस्मों के बारे में वीडियो लेकर आने की कोशिश करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ सभी किसान भाइयों को नमस्ते, जय हिंद।